नमस्कार आज हम व्रिंदावन में हैं युवा धरम संसत के उपलक्ष में परीधी एवं सेवाग्य संस्थानमदारा आयोजित राश्रेच चित्रकला कारेशालावा प्रतियोगिता जिसका विशे है 21. सदिका भारत और युवा सांस्कृतिक परिपेक्ष में 13. सितंबर आज प्रता काल इस वरक्षाप का उधगाटन हुआ है जिसमें कई प्रदेशों से हमारे सीनियर कलाकार यहां आए हुए हैं राजपाल जी, संतोज साहनी जी और क्या वाता जी, परवीन साहनी जी, मुदफ़न अगर से हैं, देरा दून से हैं और यहां सब कलर वित्रन हो रहा है और इसकी जिम्मेदारी नेहा वैजजी ने समभाली हुई है और आप देख सकते हैं, यहां सभी कलाकार किस प्रकार से काले कर रहे हैं अभी लगबग तीन घंटे हो चुके हैं, आरम भुए यह हमारे कलाकार जो यहां काम कर रहे हैं, युवा कलाकार रास्त्रे पुरुसकार विजेता कलाकार, यह देखे जी, यह आपका अभी टेक्श्टर बना है, नमस्कार जी, आप मुंबई से और हमारे जलंदर वाली गायब हो गई जी, यह देखे जी, अभी सबका टेक्श्टर शुरुवात हो चुकी है, हमारे बहुत ही अनुभवी कलाकार है, इनका इस कारेशाला में चेयन जो हुआ है, 500 लोगों ने आविदन दिया था, उसमें से केवल 60 लोग चुने गे हैं, डॉक्टर गीता जांगरा जी, यह बहुत ही अद्बुत कारे कर रही हैं, अभी तो शुरुवात है, अभी आप देखेंगे कि इसमें आगे क यह बनता है, यह देखेंगे, यह हमारे डॉक्टर सहाव, डॉक्टर जांगरा जी, अभी इनका भी टेक्स्चर तैयार हो रहा है, यह देखेंगे, जी, स्केच यहां काफी बन चुका है, इधर भी स्केचिंग हो रही है, यह देखेंगे, यह देखेंगे, यह देखेंगे, जी, 21 सथी बारत दिखाने का प्रयास है, और इनका अब तो भारत अवश्य देखेंगे, ये देखे जी हमारे तीन कलाकार यहाँ अनस सुल्थान जी अनस जी आप क्या बना रहे हैं सर मैं बना रहा हूं क्रिशन की क्रिशन जी बना रहे हैं जी जी अपने फूर वो मांगदर्शन कर रहे हैं हमारे यूठा हमारी दुनिया का इधर देखके बोलिए, हमारा माघदर्शन कर रहे हैं, सारी चीज़े हैं, सारी कलाई से लिपून थे, तो आप प्रयास करें कृष्ण जी की सोला कलाई, उनको बैलेंस कर रहे हैं, पूरी पृत्री को, युवाओं को, उनका कितना अच्छा विचार है, आप क्या बना रहे ह जी, सब मैं एक युवा को मेडिटेशन करते हुए दिखा रहा हूँ, ठीक है जी, कि सननास्तित्ता की तरफ पढ़ आएं, और अपने संस्कृति पर लोट कर रहे हैं, क्या बात है जी, अपनी संस्कृति की और लोटे, एक युवा मेडिटेशन करते हुए इस पर विचार कर रहा है, यह दिखे जी, आप क्या बना रही हैं बिटिया, अजन्ता के स्टाइल में क्रिशन जी, चलिए अभी सब काम शुरू हुए हैं, और यह पहली वीडियो आ रही है मेरे परीदी आर्ट ग्रूप पर, आप बैन जी क्या बना रही है, ने फाइर इन मी, फाइर इन मी, क्या बात है जी, युवा के अंदर की जो आग है उसको दिखाने का प्रित्म कर रही है, भारत के युवा की आग, जी, बिटिया आप क्या बना रही है, क्या बात है जी, बहुत सुंदर विचार, भाव भी प्रकट हो रहे हैं, हमारे बहुत सीनियर कलाकार हैं, कैलिग्राफी में बहुत अच्छा काम है इनका, आप क्या दिखाने का प्रियास कर रहे हैं वाई साब, क्या बात है जी, एक पंक्ती में बताया इन्होंने, ब्रहमांड को शब्दों के साथ जोड़ने का प्रित्न है, और अभी ये शुरुवात हुई है, कंप्लीट होने पर भी मैं आप सब को ये पेंटिंग दिखाऊंगा, हम आगे चलते हैं, आप क्या बना रहे हैं बिटा, मैं आदुनिक यूग का जो राधा क्रिशन को दर्शाने का प्रित्न है, इस पेंटिंग में राश्ट्रे चित्रकलाब कारेशाला परिधी और सेवाग्य संस्थानम के सहयोग से आरंभुई है यह जी इनके यह हमारे राजस्तान के कलाकार है सब्सक्राइक है और इनको में में इस इनके शिद्ध थी कि मुझे जो है केवल कारे करना है क्यों जी एक्रेलिक में करना और ऑलेट में करना है और उन्होंने उन पूरा किया है ये पूरी हुई और ये आज देखें बजी इनका भी जल्दी कहां रहे हम देखेंगे आप क्या दशाने कोशिश कर रहे हैं? मैं सर दशार रहा हूं कि सुनने से चांद पर हम कैसे पहुंचे भारत में सुन्य का विश्कार हुआ था और भारत ही पहला देश है जो चांद के दक्षनी हिस्से में उतरा है तो ये उसको दिखाने का प्रयास है अभी तो इन्होंने वाई टेक्स्टर सिरफ बनाया है इसके वाद आप भुजन करने चलते हैं और बाकी काम आके करेंगे चलिया जी मैं विदा लेता हूँ मैं निर्मल रतनलाल वैत परीधी आर्ट ग्रूप से इस वर्क्शाप का पहली वीडियो में आपको भेज रहा हूँ अगले तीन दिन तक इस प्रकार से जैसे जैसे काम बढ़ेगा आगे मैं आपको दिखाता रहूँगा आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें परीधी आर्ट ग्रूप के साथ आप इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और आप भी अपने शहर में कहीं भी कारेशाला वोक्शॉप पेंटिंग और पेडिशन कराना चाते हैं तो हमसे संपर कीजिए ये सब कलाकार आपके यहां भी आएंगे सबको नमस्कार जैहिन जै भारत